आप देख रहे हैं बरिली प्राइम बरिली इस नमबर वन चैनल नमश्कार दोस्तों आपकी बात कारिकरम में आपका स्वागत है और आपकी बात कारिकरम में हम मिलवाते हैं आपको शहर के उन प्रतिष्ठत लोगों से कब कौन देश का नामचीन विक्ती बन जाए, कब कौन लोगों का सरमाया बन जाए, कब कोई बड़ा विक्ती बन जाए, कहां नहीं जा सकता आप इस शहर की भीर में से किसी को भी उस वक्त नहीं पहचान सकते ऐसा ही एक शक्स जो शहर में अपने स्टूडियों में बैठा हुआ, अपनी पैंसिल से, अपनी कूचियों से, अपने रंगों से, तस्वीरों को बना रहा था, पन्नों को सराबोर कर रहा था, अचानक से उसका वो काम भारत के राश्पती भवन में पहुंच जाए, ये एक क इनकी कलाकारी, उनके काम, ढाश्पती भवन की शोबह बन रहे हैं, और ऐसे ही एक सक्षियत से हम को मिलाते हैं, इनका नाम है प्रिंस चान, बहुत बहुत स्वाधत है आपका, आपकी बात कारिकरम में? बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने इस कारिकरम में मुझे इन्वाइट किया और मुझे इंट्रू करने की कहा मुझे और मैं बरेली शहर मेरे लिए शायद मेरे सपनों का और मेरी जड़ जो है वो बरेली शहर ही है जिससे मैं यहां से उप जाओं और आज मैं वैसे तदली में हूँ लेकिन मैं अपनी जड़ को शायद कभी ना भूल सकता हूँ और नहीं मैं कभी भूला इस शहर ने मुझे वो दिया जो शायद कुछ दुख भी है, कुछ सुक भी है ऐसा नहीं कि सलिए दुख सुक की बात हम बाद में करेंगे लेकिन ये बताईए कि आपके हाथों में ये जुम्बिश ये कुछ कुछ करने की कुछ कुछ होता है हाथों ने कब कहना शुरू किया शायद मेरे जहां तक मुझे लगता है ये मेरी पैदाईश के टैम तो ऐसा नहीं था कि मैं इस चीज को समझ पाया लेकिन जैसे जैसे मैंने होश समाला वो पैंसिल और लकीरे शायद मेरी जिन्दगी का सरमाया बन गए और मैं कब ये मेरी जिन्दगी की एक ऐसी तस्वीर बना दी इनोंने और कब रंग मेरी जिन्दगी में परवेश करे ये मुझे आज याद भी नहीं है हाँ इसके अलावा शायद मैं और कुछ हो भी नहीं सकता था अज़ जब आड़ी तेच्छी लाइने कहिशते थे या रंगों की दुनिया में जाते थे कैसा महसूस करते थे क्या लगता था या फीलिंग होती थी फीलिंग वस उसके अंदर एक ऐसा अनुभुती थी एक ऐसा सुख था जिसको मैं अपने अंदर लगता था कि कोई इनरजी है जो मुझे चार्ज कर रही है उन लकीरों में उन रंगों में मुझे ऐसा लग मैसूस होता था कि जैसे जिन्दगी यहीं कही है जिसे मुझे सिर्फ तलाश करना है और ऐसा सोचा नहीं था कि मैं कहीं बहुत बड़ा आर्टिष्ट बनूँ या फिर ऐसा कुछ है वो सब नहीं था बस उनी रहों में एक सुख था उस लाइनों में एक ऐसी कशिश थी जो मझे अपनी तरफ खेंशती थी हमेशा से अच्छा को उस्ताद रहे या अपने आपी तरफ नहीं नहीं मेरे उस्ताद रहे जिनसे मैंने पेंटिंग तो और खेर सीखने की चीज़ नहीं वो इनसान के अंदर होती है मैंने उनसे जिन्दगी सीखी वो मेरे बाबा एक मस्तान बाबा है वो मेरे उस्ताद रहे उनसे मैंने जिन्दगी में कैसे अपनी तकलीफों से जूजना है वो सब मैंने उनसे सीखा कि पेट में इनसान के रोटी ना हो तब वो कैसे स्ट्रगल कर सकता है हैं जिन्होंने मुझे पैचान के मुझे एक ऐसी पैचान एक ऐसी चीज से गुरू कराया जो रंग और पैंसिल से मेरा परचे जो बेहतर परचे था वो मेरे गुरू नहीं कराया मुझे पैंटिंग तो एक विधा है लेकिन आर्ट जिसे हम कला कहते हैं वो बहुत बड़ी चीज़ है उसका पैमाना बहुत बड़ा है उसका पटल बहुत बड़ा है किसी भी किसम की कला हो आपको कह लगता है कि कलाकार होने के लिए कुछ बुनियादी शर्ते होती है और जिन विक् बेहतर इंसान अगर आप बन पाएं, तो शायद एक अच्छे आर्टिस्ट भी बन सकते हैं, हर किसी मेरा मानना तो यह हर किसी जॉब के लिए, हर किसी चीज के लिए आपको एक बेहतर इंसान बनना चाहिए, आर्टिस्ट की सोच, आर्टिस्ट का मन इतना निश्चल होना चा तो उसमें जाके जब नदी मिल जाती है तो उसका वुजूद खतम हो जाता है ऐसी आर्टिस्ट का भी होना चाहिए आर्टिस्ट का अपना वुजूद कुछ नहीं है जो कुछ है और अपने आप को जब समर्पित कर देता है क्ऌला के लिए तब उसके अंदर एक आर्ट जनम लेती है दिल्ली गाने के बाद और दिल्ली की गैल्डीज में भूम लेने के बाद यही बात आप कह रहे हैं हाँ, मैं हमेशा यही बात कहूंगा क्योंकि मेरा कोई यह वो नहीं है वेवसाय या कोई मेरा मैंने तो कलाकार के लिए मैंने आप कलाकार की बात नहीं करी मैंने तो कला कलाकार की लिए किन चीजों की जो वेक्ती अपनी कला को अपनी साध़गी से अपनी सलाहियत से समारता है वही जब आर्ट गैल्डीज में कुछ लोगों की पेंटिंग लग रही होती है तो उन्हें तमाम रागनीतियों से उन्हों तरवाते अपनी लगवाता है तो वहाँ पर तो वह इस इंसान का चेहरा अच्छा नहीं होता मैंने यहीं बताया है कि बहतर इंसान बनना चाहिए यह पॉलिटिक्स आज आज आड़ के अंदर शामिल होती है तो किसी भी चीज के अंदर जब पॉलिटिक्स यामल होती तो उसके चेहरे तबदील हो जाते है अच्छा किस विधा पर गाम किया आपने कौन से टेक्सचर्स आपने अपना है मैं ने स्केचिंग में काम किया वाटर कलर में काम किया आइल में काम किया क्रेलिक में काम किया आजकल मैं सिर्फ आइल में काम करता हूँ मज़ा किस में है वो सुख तो सब में है मज़ा किस में है नहीं ऐसा कुछ नहीं मैं कि एक की तरफ उंगली उठा कर नहीं कहसकता है कि इसमें सुख मिला हर चीज में सुख है बस पाने वबाला और लेने वाला हम चाहिए मैं उसको खेलता हूँ, वो मेरी जिंद्धी है मैं कोई अबादत नहीं करता मिरे लिए अबादत जो है मेरी कला है और कुछ भी नहीं है कला का रोप जो आजकल रखा गया ये शैद वो रूप है कला आज साधना नहो के एक एक सब्जेक्ट बन गया है जब जब किसी चीज को सबजेक्ट बनाए जाएगा अब म्यूजिक क्या है, म्यूजिक का आप सब्जेक्ट बना देंगे तो तीन ताल और दो ताल सीखने के बाद उसके आगे कुछ नहीं बढ़ पाते हैं ये एक साधना है और जो लड़कियां करती हैं शायद उनके पोटेंशल उतनी होती होगी अतनी होती है, अब आहमे करने के बाद भी वो लोग आगे नहीं बढ़ पाती है सैकलों और हजारों के हिसाब से ये लड़के लड़की आपके पास भी सीखने आए क्या पोटेंशल देखा और क्या बात देखी आपने कि वो आगे नहीं बढ़ पाए आप जैसा देखते तो भी उनको तरह से दिशाएं दे पाया, नहीं दे पाया कहां आप सक्सेस्वल रहे, कहां फैली और रहे, क्या कहना चाहिए मैं एक जगा रहा बस, कि इनसान के लालच, कुछ पाने के लालच को जो शायद मैं कंट्रोल नहीं कर पाया मुझे यह लगता है, कि वो लोग, जब आदमी उस चीज से पाना चाहता है तो वहां पर कुछ हासिल नहीं कर सकता, वहां पर खोना है, अपनी जिंदगी खोना है अपना सुक, अपना सब कुछ खो देना है, तब आड़ कहीं जाके इनसान को उसके अंदर समायत होती है ऐसा नहीं कि आप उससे कुछ पालेंगे, जब आदमी सोचता है कि इससे मैं कुछ गेन कर लूँगा, इससे पालूँगा तो वो पीछे रह जाता है, और यह मज़वी हो लगा, मैंने भी बहुत साल यहां पर क्लासिस चलाएं, वो सैक्डो लड़कियों में से, स्ट्वेंट्स में से, एक दो स्ट्वेंट ऐसे निकलते थे जो मेरी उस साधना को, उस चीज़ को बहुत आगे तक ले गए उसमें प्रिया थी, जिसकी डैथ हो गई, वो लड़की बहुत आगे उसने कोशिश की थी, अचा लड़कियां कच्छा पका काम भी करती होंगी, आप से कहती होंगी सर इसमें थोड़ा सा हाथ लगा दीजिए, आपने हाथ लगाया, थोड़ा पेंटिंग उठीक बना दिया, पता अगर वो रोटी के अंदर भी ढूने तो आर्ट मिल जाई, मेरा मानना तो ये कि आर्ट से अलग कभी इंसान रहा ही नहीं, आर्ट और म्यूजिक दो चीज़े से हैं जो उसके अंदर ईश्वर ने पहले से दिया हुआ है, हम उसको जितना डवलप कर सकते हैं उतना है, अच तो अगर उसके साथ commercialization नहीं जुड़ा होता, तो शायद मुझे नहीं लगता कि हम सबसर बड़ा market बन सकते थे, क्योंकि किसी भी चीज़ की अगर value नहीं आकी जाएगी तब तक वो उरूच पे नहीं जा सकती, इसलिए कहीं उपर पहुँचने के लिए कहीं कुछ compromises जो है आज मैं बहुत खुश हूँ इस पास से कि हुसेन साथ हुए, रजा साथ हुए, उन लोगों ने इसको एक ऐसी विधा, एक ऐसी चीज़ बनाई जिसकी value है, और लोग अपने बच्चों को आर्ट सिखाने से डरते नहीं हैं, उनको लगता है नहीं कि आर्ट भी एक जैसे MBA ह और सारे वो हैं, उनके अंदर ये भी एक ऐसा उनका profession और life बन सकती है, जिनसे कि वो आगे चल के अपना नाम और अपने आपको आगे बढ़ा सकते हैं जब तक आप पेंटिंग सिखाते रहें, जब तक आप लोगों के अंदर आर्ट को पैदा करते रहें, उनकी तूलिकाओं को एक सही माइने में दिशा देते रहें, तब तक तो ठीक था, लेकिन जब आपने शहर में अलग तरह के रंग घुलने की कोशिश करी, जब आपने दिश्टी आर्ट गैलरी बनाने की कोशिश करी कि यहां के लोगों को समझ में आए, तब आपको असली एडिया रगर नहीं कोड़ी, और कहीं न कहीं आपके प्लायन का कारणी बना बरेली से, तो दिश्टी आर्ट गैलरी के बारे में आपके चाले का कहते हैं? आपने बिल सपना आज भी है मजूद, उसको मैंने यहां के लिए समर्पित किया था, इस शहर के उन लोगों के लिए जो इस चीज के लिए तरपे होंगे, मैं जानता हूँ, कि मैं कितना तकलीफ में था, कि जब मैं पेंटिंग बना लेता था, तो एक्जविट करने के लिए, हो, तो वो आड़ गैली मैंने उसके हिसाब से उस सोच में मैंने डवलप की थी, और उसके बाद ये मेरी बदकिस्मती है, कि वो नहीं चली है, फिर बरेली वालो की है, ये मैं नहीं जानता है, इसको मैं आज तक डिशाइड ही नहीं कर पाया, चलिए हो सकता है, ये भी समंदर में जाके मिली, तो नदी का जब समंदर में मिलना होता है, उस तो कैसे मैं सूच किया, शयद बहतर है, मैंने इस्ट्रेगल इतना ज़्यादा यहां पर भी किया है, और वहां भी करता हूँ, और हमेशा करता रहूंगा, तो मेरे हिसाब से तो दोनों जगा मेरे पेंटिंग, पेंटिंग क्या है, इसको हम लगा के करेंगे क्या, वहां पर मुझे यह चीज समझानी नहीं पड़ती है, और मेरे अंदर आग थी, आग को आप कहीं भी ले जाएं, वो आग आगी रहती है, उसकी शकल का भी तबदील नहीं होती है, इसलिए मुझे कोई फर या शानती का और उसका पिर्टीग था, दिल्ली में शानती और वो सब कुछ नहीं है, आपके आस पास का बाता वरान भी आपकर प्रभाव डालता है, नहीं आप यहां से जाने के बात आपकी पेंटिंग्स में, आपके काम करने के तरीके में क्या बदलावाई है, बहुत चेंज आया है, बहुत चेंज आया है, मेरी पेंटिंग्स भी आज मैचर हो गई हैं मेरी तरह, मेरी पेंटिंग्स भी लोग अपने वहां पर लगाते हैं, और बहुत खुश भी होते हैं, कि हाँ एक अच्छे जो है विधा को दिया, मैंने एक ऐसी टेक्निक डवलप की है, जिसको दस साल लगे मुझे पेंटिंग को बनाने में, पेंटिंग की स्टाइल डवलप करने में, और वो स्टाइल ऐसी है, कि जिसके अंदर से आप अगर उसको ध्यान से देखें, उसको समझें, तो उसके अंदर से आपको ऐसा लगे है, जिससे रोशनी जो है, वो अंदर से पेंटिंग के निकल लगी है वो एक्शली मेरी अंदर की रोशनी है मेरी आत्मा जो अंदर से रोशन है अब मैंने राधा करेशन के उपर पूरी एक सीरिस बनाई तो उसमें वो रोशनी कहीं दिखी दी मुझे जलक दिखाई दी उस रोशनी की लेकिन आप जब मैंने बुद्ध के उपर काम किया गौतम बुद्ध के उपर काम किया तो वो उस रोशनी से मेरा साक्षात कार हुआ मुझे लगा कि वो रोशनी मुझे कुछ कह रही है वो मेरी पेंटिंग के अंदर कहां से जो है वो आई अंदर से दिखाई देती है दोस्तों तस्वीर को लगाने के लिए एक दिवार चाहिए इनके पास खुला आकाश है इनके पास बहुत बड़ी जमीन है इनके पास सुर्ख रूरंगों की बारिशे है इनके पास ये है वो है लेकिन दिवार नहीं है दिवार पर कील नहीं है और अभी तक इन्होंने अपनी तस्वीरों को अपनी चीजों को अपनी हूप पटाने रखा है लेकिन तस्वीर लगाने के लिए एक दिवार चाहिए किस तरह की दिवार ये तलाश कर रहे हैं किस तरह से इनका सफर राश्पती भवन तक हुआ और इनकी पेंटिंग्स वहाँ पर लगाई गई ये सब जानेंगे तिंस चांग से एक छोट इसे ब्रेक के दर ब्रेक के बाद पुना सौगत है आपका आपकी बात कारिकरम में आपकी बात कारिकरम में हम आपको आज मिलवा रहे हैं प्रिंस चांग से जो पेंटिंग्स के सिलसले से डुड़े हुए हैं और बरेली से दिली तक का सफर तय किया है और दिली से भी उन्होंने राश्पती भ्यवन तक का सफर तय किया है और उनकी पेंटिंग्स वहां लग रही हैं आगे भी कुछ उनकी योजनाएं चल रही हैं और लगातार वो कृष्ण की सीरीज और बुद्ध की सीरीज बना चुके हैं आखिर जिस रोष्णी की बात कर रहे हैं जिस आलोग की बात कर रहे हैं जिस वह वले की बात कर रहे हैं आखिर वो औरा क्या है हम उस औरा के जानते हैं चान साथ से तो जो औरा आपने महसूस किया जो एक लाइटनिंग आपने महसूस की वो आपके भीतर कब फूटना शुरू ही कब दिखना शुरू ही और कितना उस लाइट का इंतजार है आपको शायद आज से तीन साल पहले पेंटिंग जब मैं बना रहा था तो मुझे कहीं से कुछ लगा क्योंकि मैं एक ही बात मानता हूं कि आर्टिस्ट हो या इनसान हो वो नेचर से ही प्रभावित होता है नेचर से ही वो आगे अपने आपको आगे बढ़ाता है तो एक बात और है कि इसमें अगर इनसान का साफ दिल और सचा दिल हो तो खुदा भी उसके साथ होता है तो मुझे ऐसा लगता है जैसे कि कोई रोशनी ने मुझे चुआ और वो रोशनी मेरी पेंटिंग के अंदर समाहित हो गई उसको जब मैंने ध्यान से देखा और समझा तो मुझे लगा कि वागी कुछ है जो मुझे कुछ कह रहा है उसको जब आगे मैंने उसको डवलब किया तो उसके अंदर से कुछ फूटा फिर धीरे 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 आज आपको शायद यखीन नहीं हो पता नहीं कैसे मैंने शायद नहीं किया है वो मेरे माध्यम से इश्वर द्वारा भगवान द्वारा करा हुआ एक कलावव है कि जो दुनिया को कोई दिखाना चाता है तो गौतम बुद्ध एक ऐसे करेक्टर हमारे उसके हैं जो हैं हिंदुस्तान के लेकिन माने पूरी दुनिया में जाते हैं तो उनके अंदर एक ग्यान की जोती जली थी उस ग्यान की जोती को टार्गेट करके वो उस लाइट कैसे वहां से निकली है ये गौतम बुद्ध का और ये भगवान का ये खुदा का करिश्मा हो सकता है शायद मेरा उसके अंदर रोल इतना है कि मैं उसका माध्यम हूँ और मैं बनाने वाला शायद उसको डव्लोग करने वाला मैं नहीं हूँ दोस्तों आपकी बात मंज से हम आपको कई कलाकारों से मिलवा चुके हैं और एक कॉमन बात उसमें ये रही है कि इन सभी कलाकारों ने चाए पीछे सिक्ता दास रही हो ये कहा है कि हम अपनी अभिरक्ति करते करते किसी ऐसे संसार में पहुँच जाते हैं जहां का हमें पता नहीं होता है और हम कुछ ऐसे काम कर बैठते हैं जिसका हमें उससे पूर्भान नहीं होता कई संगीतकार बजाते बजाते कोई ऐसा पीस बजा बैठते हैं जो पीस उन्होंने ना कहीं से सीखा होता है, ना कभी बजाया होता है, और वो पीस अध्भूत होता है, वो शुद्ध स्वर होते हैं, वो सधे हुए स्वर होते हैं, वो ईश्वर के चरणों में चढ़ा हुए फूल होते हैं, और शायद इसी उजास को, इसी रोश्मी को प्र बड़े शायर से राश्पती भावन तक कैसे पहुंचा हूँ, क्या इसके पीछे पूरी कहानी है? और यह सफर कैसे हुआ, मुझे उसके बारे में मैं भी नहीं जानता, कि कब कहा, सिर्फ यही नहीं कि राश्पती भेवन तक नहीं, आज मेरी पेंटिंग्स यूके में, सिंगापूर में एग्जिविशन मेरी, अभी एक गुरूप शो हुआ है, अभी एक यूके में होने जा है, हकीकत बाती है, कि आप अपना काम इमानदारी से करते चलिए, आप पूरे लगान और पूरी मेनस से, बिना किसी चीज की प्राप्ती, जैसे गीता का उपदेश भी है, कि आप जो है, वो सिर्फ करम पे विश्वास रखिए, फल की इच्छा मत करिए, तो मैंने सिर्फ उसी को फॉलो किया, कि मैंने सिर्फ काम किया अपना, मैं यह नहीं चाहरा कि पेंटिंग राश्पती में लगेगी, मैं भी नहीं जानता था, मैं यह नहीं जानता कि युके में लगेगी, या कहां लगेगी, मैं सिर्फ अपने काम को अपनी वादत समझ के सिर्फ करता रहत इसका भी लगभग इतने ही आप काम करेंगे लेकिन बहुत सारी किस्म की पेंटिंग्स आज के बाजार में आज के दौर में चल रही है Abstracts के बारे में, अमूर्त पेंटिंग्स के बारे में, जिसें Modern Art कहा जाता है उनके बारे में देखिए, abstract है, contemporary है, इस टाइब की painting आज मार्केट में बहुत ज़्यादा वो है, trend उसका ऐसा नहीं है, इस सब की अपनी अपनी एक पहचान, एक अपनी अपनी विदा है, हर आर्टिस्ट एक ही तरह से painting करेगा, एक ही रंग दिखाई देगा दुनिया में तो शायद रंग व लगता है, जब रंगों को उसके उपर कमान हो जाता है, रंगों के उपर उसको रंग, जो वो कहना चाता है, उसकी आत्मा कहना चाती है, वो रंग कहने लगते हैं, तब एक अपसिक टाड़ बनती है, जब आप आर्ट कर रहे होते हैं, तो सबसे पहरे वो आपको सुख दे है और उसके अंदर इतनी अभियक्ती होती है जो फिर वहां से निकल के दूसरों को सुब नेती है कि ठीक है कि रंगों की समझ USA में आ गई लागाई अमूरतन आपकी समझ में आ गया अपनी अमूरतता में आप अपने कैनवा स्थीख देख रहे हों आपके हो गई या contemporary हो गई उन लोग की समझ में नहीं आती है painting वो सीधे सीधे realistic उनकी समझ में आती है तो देखिए इसके कुछ parts है इसके कुछ वो है जो लोग को पसंद नहीं आते हैं अब जैसे पकाराग है वो किसी को पसंद बहुत कम ही लोग होंगे जो बड़े गुलाम अली को सुनना चाहेंगे हर कोई जो सुनना चाहेंगा वो यह light गजल light music सुनना पसंद करता है actually हर चीज का एक status एक अपना समझने की लेविल है अब जो paintings वो लोग समझते हैं जो BA और MA के student है वो ही चीज PhD और MBA और बड़े-बड़े जो है multinational लोग है उन लोग की सोच और उन लोग की जो मासिता है उसका फरक जो है इसी paintings के माध्यम से ही देखा जा सकता है ऐसा नहीं कि painting आप से कुछ नहीं कहती है painting तो बनी है अगर canvas में बनी है तो artist ने बनाई है artist एक्शली सिर्फ माध्यम है बनाई किसी nature उनने बनाई है उसको तो उसके अंदर कुछ ना कुछ तो है जो कुछ कहना चाहता है अब कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जो लोग artist के बारे में नहीं जानते हैं वो सिर्फ रंगों को देख लिया उनोंने कि कुछ है कोई कुछ है और अपने घर में वो कभी-कभी पेंटिंग्स बनाते हैं art as a profession आज के दोर में संभव है है तो कैसे है संभव अब डॉक्टरी के लिए मेरे साब से MBA MBA करने के लिए 5 एर चाहिए होते हैं MBA करने के लिए 3 साल चाहिए होते हो लेकिन आर्टिस बनने के लिए मेरे साब से 50 साल चाहिए है 50 साल से नीचे का कोई सौधा नहीं है इतनी लंबी रेस में अगर कोई दोरने की हिम्मत रखता है तो मेरे साब से तभी उसको art field को जो है वो चुनना चाहिए लेकिन उसके बावजूद भी आज आर्ट एक ऐसा faculty एक आर्ट ऐसा माध्यम बना कि बच्चों को जो एक जमाने में रोका जाता था मुझे भी रोका गया था ऐसा नहीं है वो रोका जाता था लेकिन आज लोग अपने जो बच्चे हैं उनके जो boys हैं, girls हैं उनको पेंटिंग से आगे बढ़ाना चाते हैं पेंटिंग के लिए रोकते नहीं हैं सबसे अच्छा काम शायद यह हुआ इसमें commercialize हुआ इस वज़े से हुआ या आर्ट उन लोग की समझ में आ गई इस वज़े से हुआ यह मज़े मालूम नहीं है लेकिन हाँ आज आर्ट से लोग डरते नहीं है दूर नहीं भागते हैं आज आर्ट को अपने अंदर अपने आप के आसपास महसूस करते हैं बच्चे के लिए फख्र की बात है माँबाब के लिए कि हमारा बच्चा आर्ट थोड़ा सा जानता है ये एक अच्छा हुआ है इंदुस्तान के अंदर बहार तो हमेशा सही है कि आर्ट फेकल्टी आर्ट को लिए तुम सारे लोग जो है वो आर्ट और म्यूजिक से जुड़े होते हैं बिना आर्ट के उन लोग की लाइफ का एक दिन भी नहीं होता यहां पर जल्दी से जल्दी चाहते हैं कि कुछ गेन करने लगे पैसा चाहिए एंबी बिएस है इंजिनिरिंग है ये है वो सब काम कराएंग ले आर्ट के लिए वो जानते हैं कि अगर इसके अंदर गया तो या तो लोटेगा तो कुछ बनके लोटेगा वरना बहूत गेही खाई है एक ऐसी जिस जो अनन्त तक लेके जाती है जिसका रिजल्ट मिलता है जरूर बहुत अच्छा मिलता है मैं ज kıशा मिलता है लेकिन वो तब मिलता है जब सब लोग नाउमीद हो जाते हैं वो आर्टिस भी नाउमीद है जाता है कि शायद इससे कुछ नहीं होगा जब कृष्ण को कर रहे थे आप सिरीज कर रहे थे तो दूर दूर भी जहन में नहीं होगा कि अगला टार्गेट आपके बुद्ध होंगे बिलकुत सही एक दम सदी कैसे बुद्ध टार्गेट बने क्या दिवा सुपन आया आपको कि किस चीज ने आपको उस एपरोच तक पहुंचा आया कि अब बुद्ध पहली बात तुमें राजेज जी को वाखी हमत की बात है राजेज जी ने वो सवाल पूछे है जो मेरे अंदर कहीं न कहीं जो है वो अंदर ही अंदर मौजूद थे और आर्ड के लिए इतना अच्छे सवाल और वो शायद मुझे नहीं लगता कि कोई दूसरा पूछ पाएगा अब किसे बुद्ध आए इसका एक थोड़ा सा सिक्वेंस है बुद्ध का मतलब त्याग है प्रेम त्याग के अगला स्टेप जो है वो त्याग होता है तो यह मुझे लेके कौन चलना मैं नहीं जानता हूँ मझे नहीं मालूम है कि कौन है जो गाइड करता है कौन है जो मेरी सेरीज अप जो मेरी पैंटिंग करता है कि इसके बाद यह हो गी फस्त मैं पोर्टेट्स मैं उसके बाद लेंड्सकेप किया नیचर यानि वहकति चटर फे नेचर को समझinea नेचर को समझें मैंने एक culture को समझा राइस था नहीं culture को मैंने पेंटिंग्स की उसके बाद मैंने और थोड़ा सा अपने आपको और चुआ तो मैंने थोड़ा और subject जो दुनिया भी थे जो दुनिया प्रॉलम थी टर्रियरिजम पर मैंने एक काम किया वो पेंटिंग्स थी फिर उसके बाद फिर जब मैं आया तो प्रेम को चुआ पता नहीं कहां से चुआ लेकिन हकीकत में रादा करण को चुणा और प्रेम को चुणा एक ही बात थी अगला step क्या होगा मैं भी डरता था मुझे भी नहीं लगता था कि अगला step क्या होगा लेकिन वो खुदरत नेशर पहले ही decide के प्रेम का बात जो अगला step है वो त्याक का है वो अध्यात्म का है वो कहां से आया मैं I don't know मुझे नहीं मालू उसके बारे में सच बात इस टेप मेरी अंदर को कपकवी जैसे होता ना वो एक कोई चीज मिलने के बाद होती है तो वो चीज मैं महसूस करा हूँ आपने बिलक इसी चीजें आपके फैमिली में आपकी एजुकेशन में आपकी तर्तीबियत में आपकी बनावट में बनियादों में चलती है और उसके सार्थ कृष्ण और बुद्ध को समझना एक थोड़ा मुश्किल काम है कलाकार के लिए मुश्किल काम नहीं है मैं यह समाल पर्शब पर सही वो पूछा है एकली मैं शहाद कुछ नहीं हूँ I am nothing मैं ना मुसल्मान बन पाया हूँ ना मैं हिंदू बन पाया हूँ ना मैं सिख्ण ना क्रिश्टिन कुछ नहीं हूँ जिसके अंदर जैसे किसी आप टेबिल को साफ कर ले उसके उपर कोई फूलदार नखें तो मेरे हिसाब से धर्म जो है अलग करने का जनाम नहीं है धर्म एक ही है सब कुछ एक है मेरे अगर मैं इसको कहीं जाके बताओं तो सारे लोग शायद मान भी ले या समझ भी ले हो सकता है उनके कान ना सुनाई देता है और ना समझ पाए ये टेबल को साफ कर लो फिर इसके पर एक फूल लखो तो वो खुरसूरत लगेगा तो मैं एक टेबल हूँ और मैं अपने आपको पूरी दरीके से पहले स्वक्ष और साफ करना चाहता हूँ एक बेहतर इंसान बनके अगर मैंने दिखा दिखा दिया अपने आप कोई दिखाना मुझे किसी दुनिया को दिख अपनी और रास्ते कर क्या चाहते चलते चलते इस्टुएंट्स के लिए क्योंकि आप इस्टुएंट्स से बहुत जुड़े रहे हैं बरेली में आपके बहुत सारे स्टुएंट्स हैं बरेली में ही हम इस कारेकरम को परसारिक करते हैं क्या कहना चाहेंगे अपने माख से नहीं, दिल से नहीं, अपनी आत्मा से जब तुम उस चीज को महसूस करोगे, अपनी आत्मा से उसको जोड़ो, तुम जब देखोगे, कि आड़ के अंदर तुम्हे वो सुख, वो सारा कुछ मिलेगा, जिसकी तलाश लोग सदियों तक करते रहे, उन्हें नहीं मिली, आड़ के अंदर वो सुख है, तुम सारे इस्टुएंट जो हैं, सिर्फ हाथ से पेंटिंग बाते हैं, हाथ से पेंटिंग नहीं बनते हैं, पेंटिंग का मतलब आत्मा से, अंदर से, हाथ तो मर जाएंगे, तो हाथ तो ऐसी रह जाएंगे, वो चीज जो चली जाती है, व कुछ से पकड़ों से पेंटिंग को, तब जाके कहीं कुछ मेरे साब से हो पाएगा, और बाकी सब लोग के लिए मेरे जो आर्ट स्टुएट हैं, और मेरे आज भी यहां मोजूद हैं, ऐसा नहीं है, तो उनके लिए मैं काफी शुबकामनाय हैं, और मैं चाहता हूं कि वो ल हमेशा हर किसी को उपना दियां. तब ही आप कलाओं को भी समझ सकते हैं और कलाओं को अपने अंदर भर सकते हैं एक कलाकार ना बनिये लेकिन एक अच्छे इंसान को बनिये बहुत बहुत शुक्त बहुत बहुत शुक्त दोस्तों आपकी बात कारिकरम आपका अपना है इस कारिक्रम से जुड़िये, इस कारिक्रम में आप किस तरह के अतितियों से मिलना चाहते हैं, आप हमें लिख भे सकते हैं इस पते पर, कारिक्रम आपकी बात, विश्मान अभावन, 103 सिविल लाइन, हिन सिनेमा के पीछे बरे लिए, फोन 9359, 1100, 1100, तो अगली आपकी बात आपके हम आपसे फिर विलेंगे शहर के और आतिति के साथ, उन से बात करते हुए किसी और विश्मान आपकी बात कारिक्रम में तब तक लिए, मुझे इदाज बीचे आप देख रहे हैं परिली प्राइम, परिली जनमर वन चैनल